नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Rajya Sabha TV में। मैं हूं Shyam Sunder. आज हम मौजूद हैं Coastal Karnataka यानी कि तटीय Karnataka के बेहद खूबसूरत शहर Udupi में, और ये कार्यक्रम है कर्नाटक का रण। कर्नाटक का रण यानी कि Karnataka के विधानसभा चुनाव जो 12 मई को होंगे। यहाँ पर कुल 224 विधानसभा सीटें हैं जिनके लिए मतदान होगा। और अगर Coastal Karnataka की बात करें तो यहाँ पर 19 विधानसभा सीटें हैं जो राज्य की राजनीति में काफ़ी महत्वपूर्ण मानी जाती हैं। और पिछले चुनाव की अगर बात करें 2013 में Congress ने 19 में से 16 विधानसभा सीटें जीती थी, लेकिन एक बरस बाद ही 2014 में जब लोकसभा चुनाव हुए थे तो 17 विधानसभा सीटों पर भारतीय जनता पार्टी को बढ़त मिली थी कि यानी कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का करिश्मा यहां पर काम करता हुआ नजर आया था। लेकिन क्या इस विधानसभा चुनाव में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का करिश्मा एक बार फिर काम करेगा या फिर Congress राहुल गांधी को यहां पर जीत दिलाकर राष्ट्रीय स्तर पर स्थापित कर पाएगी? और कई मुद्दों पर चर्चा करेंगे। मेरे साथ कई खास मेहमान मौजूद हैं, आइए उनसे आपको मिलवा देते हैं। मेरी दाईं तरफ से Pramod Madhavraj जी मौजूद हैं जो Minister हैं फिशरीज डिपार्टमेंट के। आपका बहुत बहुत स्वागत है Pramod Madhavraj जी। उनके साथ ही खड़े हुए हैं Ravi shetty जी जो नेता हैं Janata Dal Secular के और वो विधानसभा चुनाव में एक उम्मीदवार भी हैं। बहुत बहुत स्वागत है आपका भी। उनके साथ ही खड़े हुए हैं Raghupati Bhat साहब जो एक्स एम एल ए हैं और इस बार फिर BJP के टिकट पर चुनाव लड़ रहे हैं। आपका भी बहुत बहुत स्वागत है। और उनके साथ ही खड़ी हुई हैं डॉक्टर Nandini Laxmikant जो Professor हैं school of communications Manipal Academy of Higher Education Manipal की। आपका भी बहुत बहुत स्वागत है नंदिनी जी। और उनके अलावा बहुत सारे लोग Udupi का हमारे साथ मौजूद हैं जो चर्चा में शामिल होंगे। प्रमोद जी, आपके साथ चर्चा शुरू करना चाहेंगे। आपकी सरकार है पिछले पाँच बरस से, आप मंत्री हैं और Coastal Karnataka में फिशरीज एक बड़ा जीविका का साधन है, लेकिन इस चुनाव में अगर सबसे महत्वपूर्ण मुद्दों की बात करें Coastal Karnataka में और Udupi के आसपास के जो इलाके हैं, आपकी नज़र में कौन से ऐसे बड़े मुद्दे हैं जिन पर आपकी पार्टी कह रही है कि हम ये काम करेंगे?
This election is being fought on the basis of uh, the developmental works of the Siddaramiah government. In the last five years, Karnataka has seen unprecedented development in all spheres, in all departments, be it uh, fisheries, be it sports, be it agriculture, be it uh, infrastructure development, or any sphere you take, all social service like B P L cards or uh, uh, pension schemes, etc., etc.
ji.
The poorest of the poor has been reached because of the policies and the programs of the government. Out of 165 assurances that we had given in the manifesto during the last election, all 165 uh, assurances have been fulfilled, and more than that, we have uh, fulfilled other assurances like uh, other uh, programs like uh, a loan waiver for the farmers, then the Indira canteen and all that. So the poorest of the poor, the downtrodden, the middle class and all the classes of the society have been taken care of by this government, and the, that development will be, uh, you know, the plank on which uh, we will be fighting this uh, election.
ji जी, लेकिन एक महत्वपूर्ण मुद्दा जो यहाँ पर हमें लोगों से बात करते हुए समझ में आया वो ये कि यहाँ पर खेती किसानी अभी भी एक बड़ा साधन है जो जीविका देता है लोगों को, और सुपारी पर कहीं पाबंदी ना लग जाए, एक तो ये डर उनको लगातार सता रहा है, और जो काली मिर्च यहाँ पर पेपर जो पैदा होता है उसका दाम लगातार गिर रहा है, और ये मांग है किसानों की तरफ से कि इनका इंपोर्ट बंद किया जाना चाहिए। उस दिशा में क्या आपने कुछ किया? अगर इस क्षेत्र की बात करें, आपके क्षेत्र की बात करें।
वो मिनिमम सपोर्ट प्राइस जो देना है किसानों को, हमारा राज्य सरकार का जो है वो हमने दिया है।
जी,
अब केंद्र सरकार से जो मिनिमम सपोर्ट प्राइस मिलना चाहिए था वो नहीं मिल रहा है उतना, जिस तरीके से मिलना है उस तरीके में नहीं मिल रहा है। So this is the this is the problem.
लेकिन ji
Now supposing the price of pepper has come down, the import of pepper has to be stopped, and it has to be stopped by government of India. If areca nut is uh, uh, unhealthy, then it comes from the health department of government of India.
Ji
So सुपारी का जो बैन हो रहा है, government of India is solely responsible for that.
जी, लेकिन लेकिन राज्य सरकार की जिम्मेदारी है, और आप क्योंकि यहाँ पर एक बार फिर सत्ता के दावेदार हैं कि अगर ये बंद होता है तो उनको उसका विकल्प, कोई ऑल्टरनेटिव, क्योंकि उनकी इनकम का सवाल है।
अभी ब, ब, अभी बंद हुआ तो और खेती करने वाले जो किसान हैं उनको तकलीफ उठाना पड़ेगा, तो राज्य सरकार जिस तरह से मदद करना चाहिए उस तरह से अब अब तक मदद किया है और भविष्य में भी हमारा सरकार आया तो करेगा।
जी। जी। Ravi shetty जी, आपकी पार्टी कहती है कि किसानों की जो मांगे हैं वो प्राथमिकता पर आपकी पार्टी के रहती है। यहाँ के जो किसान हैं वो काफ़ी चिंतित हैं जहाँ तक उनकी फसलों के दाम का सवाल है, और जो जैसा मैंने प्रमोद जी से भी पूछा कि सुपारी का जो किसान है वो काफ़ी चिंता में जी रहा है अभी।
जी, इधर पहले बोलने टाइम में मेरा पार्टी का ये सिंबल है वो किसानों का, वो तेना होता महिले, मतलब ये प्रादेशिक पक्ष क्या है, वो Karnataka स्टेट में क्या है, वो रैत का किसान लोग के लिए क्या है प्रॉब्लम है तो वो पहले ये निकालता, वो किसानों का साथ में है ऐसा करके बोलता।
जी, जी।
इधर सर जी ने बोल दिया वो सही बात, सरकार में क्या क्या हो गया वो हो गया सही बात, उसमें मेरा ये नहीं, बट मैं एक बोल रहा हूँ वो किसानों का साथ हो गया क्या, वो वो पहुंच गया क्या, किसानों के लिए मिल गया क्या, वही बात, वो नहीं मिला।
जी। जी।
वो सरकार में क्या है वो अनाउंस हो गया, सब जगह में नहीं मिला, किधर जाओ आप, किधर वे पूछो, किसी का पास पूछो, मेरे को सरकार से कुछ मिला नहीं। वो ये इधर क्या हो रहा है, दो ही राष्ट्रीय पक्ष है, वो एक पक्ष एक पक्ष के ऊपर और एक पक्ष और एक पक्ष के ऊपर ये डाल रहा है छोड़ के, इधर काम क्या होना, ये रईत लोग किसान लोग के लिए क्या होना, वो नहीं हुआ।
जी। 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 तो आपकी पार्टी क्या वायदा कर रही है?
डेफिनेटली वो खाली ट्वेंटी ट्वेंटी मंथ में क्या क्या टू इयर्स टू इयर्स में क्या आಡಳಿತ तो वो टाइम में क्या हो गया, सब लोग का साथ ये जनस्पंदन कार्यक्रम, ग्राम वास्तव्य, अब गरीब लोग क्या है उसका साथ में जाके हुए थे।
जी।
अभी भी अभी आए तो भी ट्वेंटी फोर आवर्स में साला मन्ना सब ए फिशरिंग लोग का और नवोदय लोग का और सर्वे खेती वाले का, मतलब खेती वाले का बार ऊपर विश्वास, खेती वाले लोग भी ऊपर विश्वास रख लिया वो जेडीएस के ऊपर।
जी। जी। Raghupati Bhat जी, इस इलाके में आपकी पार्टी को बहुत उम्मीदें हैं और लगातार आपकी पार्टी का आधार बढ़ा है। 2014 में काफ़ी कामयाबी आपको इस इलाके में मिली थी, लेकिन इस चुनाव में कौन सा ऐसा सबसे बड़ा मुद्दा है? यहाँ पर फिशरमैन हैं, किसान हैं, बिजनेसमैन हैं, आपकी पार्टी के लिए कौन सा ऐसा सबसे महत्वपूर्ण मुद्दा है जिसको फोकस करके आप चुनाव लड़ रहे हैं?
इस चुनाव में जैसा प्रमोद जी ने बोला, डेवलपमेंट का ऊपर ही ये चुनाव चलेगा, डेवलपमेंट Issues के ऊपर।
जी।
अभी प्रमोद जी ने बोला है बहुत डेवलपमेंट हो गया बोल के, ये डेवलपमेंट हो गया सिर्फ पेपर्स में, जहाँ आप आ, आ, रूट में गए तो दिखता नहीं है किसी को भी।
जी।
अभी अनाउंसमेंट्स है पेपर एडवर्टाइजमेंट में, लेकिन जहाँ दिखता दिखने वाला ऐसा डेवलपमेंट Udupi में हुआ नहीं। जब doctor V S Acharya minister थे, हमारा गवर्नमेंट था, तब एक डेवलपमेंट का स्टार्ट हो गया इधर पूरा। अभी four laning of the roads, water problems, वो सब हो गया।
जी।
अभी क्या हुआ है, uh, अभी डेवलपमेंट ज़्यादा कौन सा प्रॉब्लम्स ऑफ Udupi वो सॉल्व नहीं हो गया।
जी।
प्रॉब्लम्स ऑफ Udupi, हम जब हमारा टाइम में था प्रॉब्लम्स ऑफ Udupi था, Udupi Manipal road was congested, that was been four lane, Gundibaill road, I am talking about Udupi constituency.
हम्म। Ji.
Same way अभी एक uh, लोग को देखने को बड़ा काम दिखता नहीं है, वो एक होता है।
जी।
दूसरा, हमारा कोस्टल में राष्ट्रीयवाद का ज़्यादा अवसर पड़ता है इस बार, क्योंकि नरेंद्र मोदी जी प्राइम मिनिस्टर होके नेशनल में अच्छा काम कर रहा है।
जी। जी।
अभी ये मोदी जी के लिए एक सेमीफाइनल जैसा इलेक्शन है।
जी।
अभी हम घर घर गए तो लोग बोलते हैं ठीक है, हम आज इस बार BJP को जीतेंगे, मोदी जी को जिताएंगे, क्योंकि इस चुनाव के ऊपर लोकसभा का भी अवसर पड़ता है।
जी।
इसका ऐसा है, ऐसा ऐसा मन में है इसके लिए
लेकिन लेकिन Raghupati Bhat जी, जैसा कि प्रमोद जी भी बोल रहे थे और हमने दूसरे इलाकों में भी जब हम Karnataka में गए तो Congress पार्टी का ये कहना है कि यहाँ पर किसानों की मदद के लिए, उनका कर्ज माफ़ करने के लिए आठ हज़ार करोड़ रुपए से ज़्यादा के कर्ज माफ़ किए गए, लेकिन केंद्र सरकार को जो अपनी भूमिका निभानी चाहिए थी, चाहे वो कर्ज माफ़ी का सवाल हो, चाहे वो मिनिमम सपोर्ट प्राइस का सवाल हो किसानों के लिए, केंद्र सरकार ने अपनी भूमिका पूरी नहीं की।
नहीं। केंद्र जहाँ तक BJP का राज्य सरकार है, उत्तर उत्तर प्रदेश लो, महाराष्ट्र लो, का राज्य सरकार ने ही पूरा लोन वेवर किया है।
जी जी
सेंट्रल गवर्नमेंट में अभी मोदी जी का गवर्नमेंट का पॉलिसी वो है स्टेट गवर्नमेंट करने का बोल के, क्योंकि अभी सेंट्रल गवर्नमेंट से स्टेट गवर्नमेंट को भरपूर अनुदान मिल रहा है, उससे आप करो बोल के उनका पॉलिसी है।
जी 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 मैं आऊँगा आपके पास, लेकिन डॉक्टर नंदिनी आपके पास आना चाहूँगा।
I would like to add,
जब Coastal Karnataka की बात करते हैं तो अलग अलग पार्टियों के अपने दावे हैं, डेवलपमेंट पे चुनाव लड़ने की बात हो रही है, लेकिन कम्युनली भी काफ़ी सेंसिटिव इस इलाके को माना जाता है और हमने देखा कि सांप्रदायिक तनाव इस इलाके में हुआ। तो क्या वास्तव में विकास के मुद्दे पर चुनाव हो रहा है या ध्रुवीकरण आपको नज़र आता है समाज में और उसको और बढ़ाने की कोशिश इस चुनाव में आपको दिखती है?
जो डेवलपमेंट ये पॉलिटिशियंस जो बात कर रहे हैं हो रहा है, मैं ये नहीं कह रही हूँ डेवलपमेंट नहीं हो रहा है, मगर किसका डेवलपमेंट हो रहा है वो प्रमुख है।
जी
जब हम अगर आप Udupi के बस स्टैंड पर का सुबह नौ बजे तक आप पहुंच जाएंगे तो बड़ा भीड़ हो जाएगा। यहाँ होता है एक माइग्रेंट पॉपुलेशन जो यहाँ काम करने के लिए आ रहा है, तो ये शायद शायद ये इंडिकेशन है डेवलपमेंट कंस्ट्रक्शन या जो लोग जिनके पास पैसा है उनकी हो रहा है, या जो लोग यहाँ के हैं, यहाँ के लोग हैं, और जो लोग दूसरे दूसरे एरिया से यहाँ माइग्रेट हुआ है उसके लिए क्या कुछ हो रहा है वो वो थोड़ा समझने की बात है या सोचने की बात है।
जी जी। प्रमोद साहब, आपके पास आना चाहूँगा कि जब हम ध्रुवीकरण की बात करते हैं तो आपकी पार्टी पर और आपके राज्य सरकार पर आरोप लगता है मुस्लिम अपीजमेंट का या माइनॉरिटी अपीजमेंट का। Karnataka में कि आपने मुसलमानों को वोट बैंक के तौर पे इस्तेमाल करने के लिए अपीजमेंट की पॉलिसी अपनाई है।
See, that is not true, because if you take the Hindu temples, the money that we are given for development of Hindu temples, and to run a temple, there is something called as a tasdik.
ji. Ji.
In the last BJP government, tasdik to every temple was rupees 24,000.
Hmm.
Our Siddaramiah government has increased it to 48,000, number one. Number two, since 2008, the payment was not made.
Ji.
The payment to the temples what was due through the tasdik, when the so-called Hindu government led by BJP was in power with 3 chief ministers, that 24,000 was never released.
Hmm.
But our government not only released that 24,000 which was pending, plus increased it to 48,000.
ji.
And whatever schemes we do, it is reaching everybody, the Hindus, the Muslims, the Christians, the Buddhists and the Jains and the Sikhs and all that. If you see WhatsApp, if you see Facebook, the amount of hate politics that is being created, that will certainly, it will deflect the voters, because the voters of Udupi and Dakshina Kannada district are very, very intelligent.
Ji.
We stand number 1 in SSLC exams, we stand first in the state in second PUC exam. So our people have got high level of awareness. When that is so, any hate politics which may, they may think that it will fetch them dividends, I am very sure this election will teach them a good lesson.
जी, Raghupati Bhat साहब, आपके पास आना चाहूँगा। जैसे मैंने प्रमोद जी से सवाल किया कि उन पे मुस्लिम अपीजमेंट का आरोप लगता है, आपकी पार्टी के ऊपर आरोप लग रहा है कि आप पोलराइजेशन क्रिएट करने की कोशिश कर रहे हैं, हिंदू वर्सेस मुस्लिम इस चुनाव को बनाने की कोशिश कर रहे हैं।
नहीं नहीं, ऐसा नहीं है। अभी लोग मन में क्या है, Siddaramiah का गवर्नमेंट अल्पसंख्यक का पर है तो प्रॉब्लम नहीं है।
जी।
अभी क्या हिंदू विरोधी सरकार है, ऐसा मन सब हिंदुओं का बारे में आ गया, क्योंकि इनका पॉलिसीज मठ मंदिर को आ, आ, सरकारी करने का एक नोटिफिकेशन करने का ये किया, वापस लिया, आ, ऐसा बहुत ऐसा आ, बहुत issues है।
हम्म। हम्म।
आ, अभी हिंदुओं का, अल्पसंख्यक का, सबका एक ही तरफ से देखने का वो ये Coastal Karnataka में ये बहुत बड़ा इश्यू है।
जिस मुद्दे पर हम लोग चर्चा कर रहे थे कि Congress पार्टी के अध्यक्ष राहुल गांधी अगर मंदिरों में जाते हैं या वो आ, आ, मंदिरों को ग्रांट देते हैं तो भी आपको परेशानी है, और अदरवाइज आप उनको कहते हैं कि ये मुस्लिम तुष्टिकरण करते हैं।
नहीं नहीं, हमको हमको बिल्कुल परेशान नहीं है, हम आह्वान करते हैं उनको मंदिर को आह्वान।
जी।
हम Pramod Madhavraj जी के थ्रू से हम आह्वान किया। हमारा Siddaramiah जी नहीं नहीं Pramod Madhavraj बोला है, नहीं नहीं, हमारा चीफ Minister छः
Pramod Muthalik.
जी।
बार Udupi आया, छः बार।
जी।
अभी कृष्णा मठ से हंड्रेड मीटर्स के ऊपर बी आर शेट्टी का हॉस्पिटल फाउंडेशन स्टोन ने क्या आया, कृष्ण मठ को भेंट नहीं किया।
जी।
अभी Siddaramiah नहीं गए तो कुछ प्रॉब्लम नहीं है,
जी।
चीफ Minister ऑफ Karnataka वो नहीं गए, हम हम हिंदू हिंदुओं को बहुत, क्योंकि वो और एरोगेंटली said
See,
नहीं, मेरे ख्याल से अगर अगर अस्पताल का फाउंडेशन स्टोन लगाए तो वो शायद कम महत्वपूर्ण काम नहीं है, वो भी एक अच्छा काम है।
I don't go. नहीं नहीं, मेरा क्या है, अभी कृष्ण मठ एक ग्राम का टेम्पल नहीं है, वो विश्वविख्यात टेम्पल है।
जी। जी। जी।
कोई भी आए तो उधर एक जाके किसी को भी, कोई नास्तिक हो वो भगवान को नहीं मानता है, सोचिए कोई चीफ Minister, फिर भी वो हमारा पूरा पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव है।
जी। जी।
पेजावर श्रीपद जैसा 87 इयर्स का बड़ा आ, स्वामी जी आह्वान किया तो भी नहीं आता है बोले तो ये पर्पसफुली करना वो हर्ट होता है हिंदुओं के लिए।
जी।
वो ऐसा अभी हम राहुल गांधी आया, पडुबिद्रे से इधर आने को नहीं छोड़ा है Pramod Madhavraj, उधर उधर से उसको भेजा है, क्योंकि Udupi आया तो उनको Siddaramiah के साथ
वो
मैं मैं आऊंगा आपके पास।
Udupi जाना पड़ेगा,
जी जी।
ओ बहुत एलिगेशंस डाला है, मुझे उत्तर
Siddaramiah के साथ राहुल गांधी को
जी जी। नहीं, मैं आपके आपके पास
देना पड़ेगा।
नहीं नहीं नहीं, मैं बोला सी सी पडुबिद्रे से एक 20 किलोमीटर था, इधर राहुल गांधी को लेके आया तो कृष्ण मठ आता था, उसके साथ Siddaramiah हम एक्सपेक्ट करता था Pramod Madhavraj को लेके आता है बोल के, वो हमको थोड़ा हर्ट है हिंदुओं को, वो है वो हिंदू विरोधी वो लगता है हमको।
आऊंगा। नहीं नहीं, मैं आपके पास आऊंगा। जी। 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 जी, मैं मैं लौटूंगा आप लोगों को, आपको मैं मैं आपको बात करने का पूरा जवाब देने का मौका मिलेगा।
एक एक मिनट, यस, नहीं नहीं नहीं, one one minute, one minute.
जी जी, संक्षेप में।
See, a chief minister or a prime minister will visit any place of religion as per their own will and wish. Now, Prime Minister came to Mangalore. He has not visited Kudroli temple. Can I say that Prime Minister has come to Mangalore and he has not visited Kudroli temple? So it is left to the individuals to take decisions.
hmm.
Chief Minister goes to Tirupati, he goes to Chamundeshwari.
But मैं नहीं जाता हूँ बोलना नहीं चाहिए।
Even Rahul, Rahul, uh, Chief Minister has, Chief Minister has gone to Katpadi Vishwanatha temple.
ये पर्पसफुली नहीं आता बोल,
So it is left to the, it is left.
Udupi मठ क्यों नहीं आया?
You, then I will ask why the Prime Minister has not gone to Kudroli. I will ask why Prime Minister has not gone to Subramanya. I will ask why Prime Minister has
Prime Minister has not gone
मैं जी जी जी
not,
to anywhere,
ji.
not gone to any temple.
Raghupati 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 ji,
See, it is left to the individual. And number two,
Prime Minister has not gone anywhere.
Pramod ji, मेरे ख्याल से अभी नहीं, मा,
Ra Rahul,
सर
माफ कीजिए, मैं
Rahul Gandhi.
नहीं जा रहा हूँ ऐसा नहीं बोलना।
मैं एक मिनट एक मिनट, मैं मैं आप लोगों के पास आऊंगा और मेरे ख्याल से अभी चुनाव प्रचार में काफ़ी समय है और दोनों ही नेताओं को सभी मंदिरों में जाने का मौका मिलेगा, लेकिन मैं आप लोगों की तरफ आना चाहता हूं कि क्या जो Siddaramiah की सरकार पिछले पाँच साल से चल रही है उसके काम को आप कैसे आंकते हैं, पहली बात। दूसरी बात, क्या आपको लगता है कि इस चुनाव में जो अलग अलग राजनीतिक दल हैं, तीन राजनीतिक दलों के प्रतिनिधि हमारे सामने खड़े हैं, क्या वो डेवलपमेंट पे, क्या वो विकास पे बात कर रहे हैं, और या फिर यहाँ पर पोलराइजेशन की कोशिश हो रही है, समाज जो है वो बटा हुआ नजर आता है और जाति और धर्म के आधार पर आपको लगता है कि लोग वोट डालने जाएंगे? आप में से जो भी बात।
Shyam Sunder जी, पहले वो बात करें, मैं मैं आ, उन लोगों से ही पूछना चाहती हूँ, उन लोगों के हिसाब से डेवलपमेंट क्या चीज़ है?
जी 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 बिल्कुल जी, आप में से जो भी शुरू करना चाहे अपना नाम बता दीजिएगा।
Yeah. Uh, good evening. My name is Avinash and I do not represent any political party.
Ji ji ji
I represent the youth. Two things that I want to say. One thing is the hate politics that we are able to see in the coastal Karnataka.
hmm
This is really hurting us actually. So we definitely don't want to see uh, uh, Mangalore or Udupi or coastal Karnataka being recognized as one place for, yeah. This is the place for hate politics. We don't want that.
Hmm
Coastal Karnataka is full of talent.
Hmm
Coastal Karnataka is full of youthful and great, fantastic people here.
Hmm
So my request to both Mr. Pramod Madhwaraj ji and also to Bhat ji to create more and more job opportunities in this place, in coastal Karnataka.
पीछे माइक दे दीजिए वो। जी जी
मेरा सवाल मैडम से, जो सुबह सिटी बस स्टैंड में जो जितना लेबर क्लास होता है ना, इतना लेबर क्लास उधर इकट्ठा होता है क्योंकि उनको काम नहीं है, काम नहीं है क्योंकि उधर का कॉन्ट्रैक्ट का जो सैंड नहीं मिलता है, कॉन्ट्रैक्ट के लिए, कॉन्ट्रैक्टर के लिए सैंड नहीं मिलता है, बिल्डिंग नहीं होता है, इसीलिए उधर जमा होते हैं।
जी।
पहले ये Minister साहब आने के पहले डेढ़ हज़ार दो हज़ार में सैंड मिलता था, अभी सत्रह साल सत्रह हज़ार सोलह हज़ार एक लोड को होता है रेट सैंड को।
जी जी
इसका कौन जिम्मेदारी है?
जी। और कोई बात करना चाहता है आप में से? जी, अपना नाम बता दीजिएगा।
प्रमोद, मैं श्रीशा नायक Udupi से।
When, when will I answer that?
मैं I will I will come to you.
Pramod ji से मैं एक बा, बात पूछना चाहता हूँ। ये फिशरीज मंत्री रहे, इन्होंने फिशरीज मंत्रियों के कोस्टल के लिए क्या डेवलपमेंट किया है, क्या स्पेशल फंड ये कुछ लेके आए ये, इन लोगों इनको क्या तकलीफ हुई स्पेशल फंड लेके आने में?
जी
और एक बात, ये यू, यूथ स्पोर्ट्स Minister रहे, इलेक्शन के लिए दो दो महीना पीछे पहले इन्होंने किट देना स्टार्ट किया, स्पोर्ट्स किट देना स्टार्ट किया। क्यों इससे पहले ये दे नहीं सकते थे? इससे पहले ये चुनाव चुनाव का डर से वो लोग
जी जी, आपके दोनों सवाल बहुत रेलेवेंट है। कोई और आप में से उधर दे दीजिए माइक।
चुनाव, एक मिनट, चुनाव का डर से ये स्पोर्ट्स किट देने लगे।
जी जी जी, आपकी बात आ गई। जी जी, उधर दे दीजिए माइक पीछे। जी, अपना नाम बता दीजिएगा।
अ, मेरा नाम अ, नितेश कुमार है।
जी।
मेरा सिर्फ अ, एक ही सवाल है और सबके लिए है।
जी।
सो so, मैंने ये देखा है कि सेंटर में जब BJP है एंड स्टेट में जब Congress है, तो सेंटर का जो Congress है हमेशा जो BJP ने काम किया है उसको नीचे लाने की कोशिश करता है, और स्टेट में जो BJP है हमेशा Congress ने जो काम किया है उसको नीचे लाने की कोशिश करता है।
जी। हम्म
तो मेरा सवाल ये है कि सारे पार्टी जो भी है, आप लोग आपने आपके पिछले गवर्नमेंट के बारे में अच्छा क्यों नहीं बात करते? आज तक मैंने जो सुना है, it is all about you didn't, this didn't work, this didn't work. As a government, okay, हाँ, because people will uh, respect when you talk about good that others did and then talk about what you did.
नई सरकार को पुरानी सरकार के काम को आगे लेके जाना होता है। जी जी ji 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 जी बिल्कुल, मैं लौटूंगा, मैं मैं आऊँगा मैम आपके पास, लेकिन प्रमोद जी कई सारे सवाल आए हैं।
तब डेवलपमेंट होगा।
एक सवाल जो बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, Sand mining और बाकी इश्यूज पे भी बात करेंगे। एम्प्लॉयमेंट जनरेशन की जो बात है, यहाँ से बहुत सारे लोग गल्फ में जाते थे रोज़गार के लिए, लेकिन वहाँ से बहुत सारे लोग अब बेरोज़गार होकर वापस आए हैं। एम्प्लॉयमेंट जनरेशन एक बहुत बड़ा मुद्दा है Coastal Karnataka में। आपकी सरकार ने क्या किया है और आप खुद मंत्री हैं उस सरकार में?
See, the problem is Karnataka has a very strong hold on IT industry.
Ji.
But information technology is just uh, concentrated in Bangalore.
Hmm
I tried to meet many of the IT companies and requested them that Udupi district has got a high potential of uh, the best human resources in the country. So why don't you open branches here in Udupi district? So they were only telling that we don't want to go out of Bangalore.
Ji
So that centralization of, you know, IT industries in Bangalore, and they are not spreading out.
hmm
I told them we will give you land, we will give you electricity, we will give you water and every infrastructure that is needed. But please come to Udupi and open your branches.
Hmm
But none of the big companies have shown interest in spite of me being very proactive with them.
Ji.
And number two, he has asked about the development that we have done.
No no no, लेकिन जो एम्प्लॉयमेंट जनरेशन का सवाल है, IT sector एक सेक्टर है, मैन्युफैक्चरिंग है, टूरिज्म एक बहुत बड़ा इंडस्ट्री यहाँ पे हो सकता है।
Ah, ah. To, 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 tourism has a high potential here, but I am, I think that we should give more importance to homestay.
ji. Hmm
But CRZ is coming in the way.
Hmm
Now CRZ is a central subject.
Ji.
So if CRZ could be, you know, uh, liberalized,
तो बेसिकली आप ये कह रहे हैं कि एम्प्लॉयमेंट जनरेशन यहाँ नहीं हो सकता है, IT companies आना नहीं चाहते हैं, टूरिज्म सेंटर की वजह से रुका हुआ है।
नहीं बड़ा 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 इंडस्ट्री बड़ा इधर इधर लैंड का भी प्रॉब्लम है.
जी।
Availability of land is a big big problem because the population density.
लेकिन प्रमोद जी, रास्ता ढूंढना ही सरकार का काम है, लोगों को एम्प्लॉयमेंट देना पड़ेगा।
नहीं नहीं no no
उन्होंने कहा कि इतने सारे एजुकेशनल इंस्टीट्यूट हैं यहाँ पे।
no no if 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 you want land, then you go should go for acquisition, and when you go for acquisition, you have seen the agitation against MRPL, against uh, the power company and all that.
ji ji Ji
So the land losers will get into uh, uh, you know all sorts of uh, agitations.
Hmm
And now the new land acquisition policy, but was mentioning about the four laning of the roads.
Now, as per the new land uh, acquisition policy, uh, the new Land Acquisition Act, you have to pay 4 times the uh, value of the land as compensation in urban areas and 2 times in uh, rural areas.
hmm Ji
Now, they have said what development you have done.
Hmm
We have brought 55 NURM buses. Much he has opposed it. He has opposed it. The person who has asked me the question has opposed the NURM buses when they came to Udupi district for the benefit of the people.
ji
That was the assurance given by me.
लेकिन लेकिन एक महत्वपूर्ण सवाल उन्होंने एक Pramod ji माफ कीजिएगा, जी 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 ले, लेकिन लेकिन प्रमोद ji,
That was the, uh, that was, but it was government of, see, Oscar Fernandes got them sanctioned. God, no, no, God,
From the central government.
लेकिन
uh, Oscar Fernandes got it sanctioned to the state.
Money is from the central government, no? Okay. Then you say that uh, if uh,
Sir sir one second
Oscar Fernandes
uh, central government
sir मेरे
got it sanctioned.
is there,
को भी एक चांस देना
One minute, one minute.
Raghupati ji मैं आ, मैं आ रहा हूं आपके पास, आप दोनों के पास आ रहा हूं।
And he has asked about the fisheries.
Ji
In fisheries, we have brought 5 crore special fund for Malpe. About uh, 10 to 12 crores we have spent on Malpe. All the fisheries road in my constituency are fully developed. You won't find even a single pothole in the fisheries road of Udupi Assembly constituency. I have raised the compensation to all those who die in the sea from 2 lakhs to 6 lakhs. All the feasibility certificates have been given to the fishermen. About 1000 feasibility certificates have been given to the fishermen
जी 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 Pramod ji, Pramod ji मैं मैं
feasibility certificate
free,
ji ji Pramod ji
is not a development.
with, without corruption, without corruption.
आपने अपनी बात कही Pramod ji, लेकिन मैं मैं आ रहा हूं, एक मिनट आ रहा हूं आपके पास, लेकिन Raghupati ji ji Pramod ji जी प्र, Pramod ji
1000 feasibility certificate, diesel subsidy we have given, the interest subvention to the women, 16 crores we released to the women for their, uh, for their loans.
Sir sir मेरे
Pramod ji
How can you question me?
को एक चांस देना अभी।
Pramod ji आपको आपके पास मैं लौटूंगा, लेकिन आपके पास भी आऊंगा, लेकिन रघुपति जी आपसे भी एक सवाल आया था कि बजाय इसके कि ये सरकार एंटी हिंदू है या प्रो मुस्लिम है, वो कौन नेता किस मंदिर में गया या नहीं गया, उससे ज़्यादा ज़रूरत इस बात की है कि Coastal Karnataka में और ख़ास तौर पे Udupi में किस तरह से यहाँ पर रोजगार पैदा हो, इस पर चर्चा होनी चाहिए, बजाय इसके कि कौन किस मंदिर में गया या कौन किस मंदिर में नहीं गया।
नहीं नहीं, मैं पहले ही बताया, इधर इलेक्शन डेवलपमेंट के ऊपर ही होता है बोला।
जी जी
जब आप पूछा है आम, आ, ये क्या आ, हिंदुओं का क्या है, अल्पसंख्यक, उसके लिए मैं आंसर दिया है।
जी जी
ये आम, इलेक्शन को डेवलपमेंट के ऊपर ही होता है
2 crore employment per year.
जी आप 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 क्या वायदा करेंगे यहां पर?
What has happened? Modi ji ने बताया है 2 crore employment to the youth we will give in the country.
जी
What has happened? He should have given 8 crore employment.
Raghupati ji,
Where is that?
बात।
इस चुनाव में एम्प्लॉयमेंट जनरेशन का जो सवाल है इस इलाके में, उसको लेकर आपकी क्या योजना है, क्या कहना चाहते हैं?
हाँ, सी ए, सी मैं बोलता हूँ Udupi के बारे में बोलता हूँ।
जी
दो बड़ा बड़ा इंडस्ट्री को बहुत इन आ, Pramod Madhavraj बोला हेजिटेशन था, तभी भी हम ओपन करवाने का हमारा डॉक्टर वी एस आचार्य थी तब किया। यूपीसीएल अभी आ, आ, पावर प्लांट वो कितना प्रोटेस्ट होते हुए भी डॉक्टर वी एस आचार्य हमारा Minister था, वो he stood no anything, maybe two hundred, maybe four hundred, maybe six hundred.
How many people are getting employment there? Yeah, but not, not, From our place, all from outside, all from Andhra Pradesh.
No, 600. No, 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 we are from here. Even other in Malpe, I will tell you, Tegma shipyard, they were, fishermen were not allowing to open it. As a MLA, I stood with them and compromised with the fishermen.
But now the, their, their salary is not paid, it is
One minute, I'll tell you.
Raghupati ji,
Nah, no, in, in
closed.
Pramod ji एक minute,
your, that is in your tenure.
No, no,
Raghupati ji, Raghupati
You would have, you would have helped them. See, I'll
no, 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 no,
ji, Raghupati
tell you, I'll tell you,
no, not my
ji, मुझे
sir.
tenure.
आप ये ये मुझे इस सवाल का जवाब दे दीजिए आप कि इस चुनाव में आप यहाँ के लोगों से क्या वादा करते हैं कि अगर आप चुनाव जीतेंगे आपके पार्टी की सरकार
No, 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 I'll tell you, sir, please, you see for the, sir, इस चुनाव में मैं बोलता हूँ, नहीं नहीं अभी नहीं एक बोलता हूँ, अभी अभी टेगमा शिपयार्ड में
टेबमा शिप बंद हुआ है।
बनेगी, एम्प्लॉयमेंट जनरेट।
बंद आपका टेन्योर में है, हम मैं तो नहीं होता था,
एक मिनट
अभी
मैं होता तो नहीं होता था
प्रमोद जी, प्रमोद जी
अभी रिसेशन है,
सर।
एक मिनट, आप लोग एक
देखो
वो टेबमा बंद हुआ
मिनट, एक
टेगमी नहीं रिसेशन से नहीं, आपका सब देखिए
रिसेशन से, रिसेशन हुआ क्योंकि आज का सरकार केंद्र
एक मिनट, देखिए,
उनका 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 आपको केंद्र सरकार के बिना कुछ मालूम ही नहीं है।
सरकार से
नहीं नहीं नहीं, रघुपति जी, रघुपति जी आप मेरे सवाल का जवाब दीजिए कि अगर आपकी सरकार आती है, जी।
अभी केंद्र सरकार आपका रहा तो राज्य सरकार बोलता है, आपको वही है। सी देखिए देखिए एम्प्लॉयमेंट जनरेशन के लिए एक मिनट, एक एम्प्लॉयमेंट जनरेशन के लिए एक इंडस्ट्रीज को हेल्प करना चाहिए, उनका कुछ प्रॉब्लम हो गया तो उनको सॉल्व करना। जब मैं एमएलए था, टेगमे टेगमा शिपयार्ड चालू नहीं होता था, फिशरमैन के साथ बैठ के इसको तो more than 1500 2000 people are employed. Now it is closing in.
जी Ravi shetty जी आप बताएं। जी
सर मैं दोनों के बारे में बोल रहा हूँ, अभी झगड़ा कर रहा है ये, जो इसको सोचना है ऐसा बोले तो
आप बीच में
नहीं नहीं, आप
झगड़ा कर रहा है, मैं
आप
आप आप <laughs> नहीं, आपके बारे में कहा जा, Ravi shetty, Ravi shetty जी, Ravi shetty जी आपकी पार्टी के बारे में कहा जा रहा है कि आने वाली सरकार आप ही तय करेंगे कि इनकी बनेगी या उनकी बनेगी।
सोच रहा हूँ मैं क्या करूँ ऐसा करके। मैं एक बात बोल रहा हूँ, सुनिए भाई, ब्रह्मावर में ब्रह्मावर में ब्रह्मावर में एक सर अभी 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 Karnataka में मेरा पार्टी आने वाला है, उसके लिए मैं बात
ये Sand mining
<laughs>
करूँ ना। अभी मैं बोल रहा हूँ जी, मैं
दे आ रहा है, थर्ड प्लेस है
जी जी जी,
बात कर
मुझे कुछ कहना
मैं आऊंगा, मैं
मैं बात कर रहा हूँ, सुनिए।
है यहाँ पे।
आऊंगा, मैं एक मिनट
हाँ,
ब्रह्मावर में एक
Ravi shetty जी को बोलो
ये
एक सेकेंड, ब्रह्मावर में एक
ए, ए लोग
ये जेडीएस में अभी
शुगर
मैडम, मैं आपके
आया,
जी, एक सेकेंड
पास आ रहा हूं, Ravi shetty जी की बात पूरी हो जाए।
पहला
एक सेकेंड, ब्रह्मावर में एक शुगर फैक्ट्री बंद है, दोनों पार्टी इधर है, कुछ भी किया नहीं, क्या किया?
जी हाँ
अभी बोल रहा है, सुनिए, नो किसका टाइम का नहीं पूछ रहा हूँ, नहीं मैं बोल रहा हूँ सुनिए, बंद है ऐसा बोल रहा हूँ, बंद है ऐसा बोल रहा हूँ।
आपका, आपका ही टाइम में।
और देखिए जी जी एक सेकेंड जी, और अभी प्रवासोद्यम होना चाहिए तो सीआरजेड प्रॉब्लम, सीआरजेड किसका पास है?
जी जी जी, एक मिनट उनको बोलने दीजिए, आप उनको बोलने दीजिए। जी
और फॉरेस्ट का एक रास्ता होना चाहिए तो रास्ता होना टाइम में ये रे, रेगुलर है, ये कौन सा फॉरेस्ट डिपार्टमेंट है, वो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट का वो नहीं करने के लिए आता ऐसा बोल रहा है, वो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट का Minister का क्यों क्यों है ऐसा है?
जी
तो वो objection है तो वो आदमी के लिए एक किसी को दूसरा दूसरा चाहिए तो क्या बोलता?
It's it's a national act.
जी, लेकिन मैं आपसे एक ही सवाल पूछना चाह रहा हूं कि ये कहा जा रहा है कि इस चुनाव में बहुत नज़दीकी लड़ाई है और Janata Dal Secular हो सकता है किंग मेकर की भूमिका में हो, अगर ऐसा मौका आएगा तो एम्प्लॉयमेंट जनरेशन के लिए आपकी सरकार क्या करेगी, आपकी पार्टी की क्या प्राथमिकता होगी?
हाँ। यस डेफिनेटली सर बोल दिया, वो कंपनी के बुलाई दिया, इधर आए नहीं बोल रहा है ना, डेफिनेटली आता हम लोग।
हाँ, आप उनको पकड़ के ले आएंगे।
और डेफिनेटली क्यों उसके लिए नहीं नहीं उसके लिए एक कानून
जी जी, मैं आऊंगा आपके पास। नंदिनी जी आप कुछ कहना चाह रहे हैं? जी
मैं, मैं मुझे
लेके आ रहा हूँ, उधर
जी
कुछ कहना है।
बेंगलुरु में बैठना है तो इधर ओपन करना आपका, सब सब इधर करना, नहीं तो खाली बेंगलुरु में बैठ के लेके नहीं छोड़ रहा हूँ।
जी। आपने पार्टी अध्यक्ष से पूछ लिया है ना ये बात।
You can't stop anything because this is a,
<laughs> Nandini ji, जी
हाँ
अभी किसी इंडस्ट्री को आप बंद नहीं कर सकते।
प्रमोद, प्रमोद जी, नंदिनी जी, हाँ
हाँ, um, ये जो एम्प्लॉयमेंट जनरेशन का बात हो रहा है वो होना चाहिए लोकल टैलेंट के ऊपर।
जी, जी,
जो कुछ हम एम्प्लॉयमेंट जनरेट कर रहे हैं वो होना चाहिए लोकल एम्प्लॉयमेंट के हिसाब से।
जी।
इस जगह के लोगों को वहाँ काम मिलता है तो बहुत ठीक है, मगर जब IT industry आता है तब पानी, रोड, ये सब मुद्दा भी हमें अटेंड करना चाहिए।
इंफ्रास्ट्रक्चर एक इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है।
यहाँ इतना बारिश होता है, इतना बारिश होता है, आ, सालों मंथ मंथ साल मंथ भर होता है, मगर वो वाटर सस्टेनेबिलिटी का क्या डेवलपमेंट चल रहा है?
हम्म जी।
पानी आता है अपने अपने कुआं, घर में जो कुआं है वो, वो भर गया तो लोग खुश।
हम्म
ब्रिजेस तो हो रहा है, डैम्स कैसे क्यों नहीं बन रहा है?
जी।
छोटा छोटा डैम्स तो चाहिए, बड़ा बड़ा डैम्स नहीं चाहिए।
जी।
वो भी आ, फिर वो क्या होता है, डेवलपमेंट के अगेंस्ट होता है। जब हम बड़ा डैम्स बनवाते हैं तो वो होता है डेवलपमेंट के अगेंस्ट।
जी।
तो छोटा छोटा ये यहाँ के रिवर का लेंथ जो है वो बहुत छोटा है।
जी। जी।
नॉर्दर्न इंडिया या कृष्णा कावेरी या साउथ इंडिया के अलग
जी। बाकी नदियों के तुलना में।
रिवर्स के हिसाब से तो पानी, पीने का पानी का क्या हर्ज है? You know, it's it's a such a problem here to हाँ।
hmm ji ji जी नंदिनी जी, मैं मैं प्रमोद जी, जो नंदिनी जी ने जो सवाल उठाया और इंफ्रास्ट्रक्चर का जो की जब बात हो रही थी, लोगों ने भी सवाल पूछा कि यहाँ पर जो बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन के लिए सैंड नहीं मिलता है, illegal sand mining is a big issue.
See, the prob-, problem with sand is our river is divided into two, CRZ and non-CRZ.
Ji.
CRZ sand mining is banned.
Hmm
You can't, uh, uh, take the sand. Only if there are any, uh, sand deposits which will hamper the movement of the boat in the river, only such sand can be removed.
hmm hmm
And a case is pending in the uh, National uh, Green Tribunal at Chennai Court.
Ji.
And in the non-CRZ, in-stream mining is banned.
Hmm
If the water is visible, you can't have mining there. So both CRZ and non-CRZ mi-, mining is banned through an act of the central government.
hmm hmm
So when that is the case, mining of sand is not possible here.
ji
But in spite of that, our deputy commissioner has given permits.
Ji.
But she is very strict about the rules. So whenever there is a violation, cases are booked by the deputy commissioner.
hmm
It is a committee headed by, uh, 7 members, headed by the deputy commissioner.
Hmm
So because the NGT is watching, the violators are being booked.
hmm
So that is why there could have been some sand shortage. But when after I became a minister, I put a rule that the sand of Udupi district will not go out.
ji Ji.
During the previous regime or during the past, the sand of Udupi was going to Bangalore, was going to Shimoga.
Ji.
The reason for
After 2013, before it was
जी उनकी
no, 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 no,
not going.
उनकी बात पूरी हो जाए, मैं आऊंगा Raghupati ji
Doctor Vishal, when Doctor Vishal,
Ah, Vishal came in your opinion.
आपके पास।
In we,
ji
we, we, we,
sir ಅದು ಬಂತು,
uh, in in
when Doctor Vishal,
ಆದ್ರೆ ಬಂದ್ರೆ ಇಲ್ಲೂ ಕೂಡ
Vishal
जी
ಹೊಯ್ಗೆ ಸಿಗ್ಲಿಲ್ಲ.
how?
when we were,
So, so,
Raghupati ji मैं आऊंगा, आपको
ah,
so, so
पूरा मौका मिलेगा, please
no, no, I was correcting,
I, I, I,
उनकी बात पूरी हो जाए।
I was correcting him just.
I, I, ma-, I made it compulsory that the sand of Udupi district shall not go out, so that it is abundantly available in our district.
जी जी ji
But due to many cases of violations, the deputy commissioner has taken action.
hmm
And when deputy commissioner takes action and when we intervene, she says the N G T is watching us, so I have to be very strict with the violations.
hmm Hmm
So that is the problem. And sand is not, uh, sand scarcity is not a problem for only Udupi district.
Ji
It is a problem in the entire state.
Ji
It is the entire state is facing sand problem. So that is a s-, uh, state problem.
Ji
And Government of India should allow in-stream mining. We have sent a letter to the Environment Ministry. The Deputy Commissioner has recommended, our Department of Environment has recommended to the Government of India to allow in-stream mining in the non-C R Z.
Ji
Nothing is happening. Our M P is not doing anything.
Ji
The M P should take proactive role in, uh, uh, s-, solving the problems of the district in the Government
Sir, now is
जी जी मैं
of India.
M sand is
रघु Raghupati ji ji
In Government of
I want,
there, no sir, as a substitute.
India, she is busy in politics. She is only politic-, politicking.
ji Raghupati ji, एक तो जो Pramod ji ने सवाल उठाया कि केंद्र सरकार को हस्तक्षेप करना चाहिए, दूसरा
I want to, नहीं नहीं मैं मैं
No M stands.
Netravati नदी का।
नहीं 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 मैं इनका ये सवाल के सेंट्रल गवर्नमेंट का बोला ना, उसके बोलना चाहता हूँ।
जी
अभी सेंट्रल गवर्नमेंट ने नया कोई रूल्स नहीं बनाया, पहले से वही था।
जी जी
सीआरजेड बैन सुप्रीम कोर्ट में हो गया, इनका यूपीए गवर्नमेंट था तभी ये सैंड बंद को अलाउ किया है।
हम्म
तब हमारा गवर्नमेंट था, हम माइनिंग Sand mining चलता था।
हम्म
अभी पूरा स्टेट में प्रॉब्लम है। उत्तर कन्नड़ा में ठीक से Sand mining हो रहा है, Dakshina Kannada से सैंड इधर आ रहा है क्योंकि उधर बहुत Sand mining हो रहा है।
हम्म हम्म
इधर इधर का ऑफिशियल्स ओवर एक्ट करने से ये हो रहा है।
हम्म तो आप ये कह रहे हैं,
अभी प्रमोद जी ने बोला डीसी, वन मिनट,
Abhi, Abhi,
लेकिन
डीसी एक मिनट, DC
no.
लेकिन उन्होंने बताया कि एक अफसर अगर
नहीं नहीं
See,
कानून के
नहीं नहीं इनका इनका
N, N,
हिसाब से काम कर रहा है।
इनका बात को मैं बोलता हूँ,
जी
N G T code, N G T.
मैं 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 ये बोला है DC is very strict, so is he is a in charge minister, he should control the DC and
हाँ,
No, no, I can't go against the
make it.
लेकिन लेकिन
violations.
No, no,
अगर लेकिन
I can't go against the violations.
no, you should help the people, man. Otherwise, other you should help the people
लेकिन अगर
See, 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 see.
to other. See, because of so because of his this policy, the sand, sand problem has happened. Because of his this policy, we have to control the uh, officials.
लेकिन उनका कहना यह है कि उनका
We should not leave them to
ये N G T में है,
कहना यह है,
uh, anti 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 people.
N G, N, N G, see, one
We should not leave the officials.
Raghupati ji Raghupati ji उनका कहना यह
minute.
See, I'll tell you, Pramod.
है कि
N G T, one, one minute.
I'll tell you. I'll
NGT case is only for Udupi district.
No no
NGT case is not there in Dakshina Kannada district.
no, I I
Raghupati ji,
NGT case is not there in Uttar Kannada district.
no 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 I tell one one minute one minute.
So when the when
जी जी,
Pramod Pramod, will
the case case is before the
नहीं आपस में
you
when when the case is before the Supreme Court bench, any violation which goes to their
बात मत कीजिए Raghupati ji please. Pramod ji, Pramod ji,
I will tell you, sir, in
knowledge,
ji
the CRZ, when CRZ was uh, um, banned the CRZ, Dr.
Raghupati ji, Raghupati ji, sand sand mining,
V.S. Acharya was a minister.
that time the Mining
Then 10,
Raghupati ji,
Act was not there.
10,
Now the rules have been framed.
Pramod ji,
Supreme Court,
No, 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 no.
Pramod ji,
The rules have been framed.
Supreme Court has banned till we have done, because
Rules have, no.
Pramod ji, Pramod ji आपस में बात मत करिए।
to help the people. So you have not interfered with the
एक minute, एक मिनट,
नहीं नहीं नहीं.
uh, officials,
See when
एक minute
it has done.
when V.S.
Raghupati ji,
Acharya
If you have interfered with the uh,
Pramod ji एक minute,
when when
officials,
एक minute
when
this would have been cleared.
Pramod ji,
You have kept quiet, so it has happened.
when V.S. when when V.S.
I am telling this one.
Acharya when when one minute
Pramod ji, Pramod ji मैं एक
See,
when, I, I
सवाल, एक सवाल,
see, Pramod Madhwaraj
when, when V one
Pramod ji, Pramod ji,
has not taken his power and controlled the
one minute.
Pramod ji,
officials, so it has happened. If you have controlled the officials,
No no. When V.S. Acharya
Pramod ji,
nothing would happen.
when V.S. Acharya was the one minute एक मिनट.
Pramod ji, आप आप एक एक मिनट मुझे एक सवाल पूछ लेने दीजिए, आपको जो पूछना फिर आप पूछ लीजिएगा।
आप बोलिए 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 बोलिए.
मैं आपसे पूछना चाहता हूं रघुपति जी, आपने कहा कि ये मिनिस्टर इंचार्ज हैं और इनको लोगों की मदद करनी चाहिए, क्या मदद हो सकती है? इनका कहना है कि कानून अलाउ नहीं करता है, एनजीटी में केस चल रहा है और जो डीसी हैं यहाँ पर वो कानून के हिसाब से काम कर रहे हैं। आप उनको रास्ता बताइए, एक दो तीन ये कदम इनको एक मिनिस्टर के तौर पर उठाने चाहिए, अगर आप होते तो उठाते।
मैं बोलता हूँ, अभी इन्होंने ये बोट्स के लिए जीपीएस लगाया, बोट्स के लिए।
जी जी,
अगर डीसी आपका डीसी है, सी सी
मैंने नहीं, नहीं लगाया, डीसी ने लगाया. नहीं नहीं नहीं, मेरा डीसी नहीं है, डी,
एक
आपका
उसमें मैं बात
मेरा मेरा डीसी
डीसी, आप इंचार्ज मिनिस्टर सर,
उनको बात करने दीजिए, उनको
नहीं है, मेरा डीसी नहीं है, मेरा डीसी
मैं बात करना चाहता हूँ। See
उनको बात करने
कैसा होता है?
see sir, sir
दीजिए, एक minute.
मेरा डीसी कैसा होता है?
sir common sense है सर, सर एक minute sir, it's
Ravi shetty ji, Pramod जी उनको बात करने दीजिए।
sir एक
sir it's a common sense.
ji जी
अभी इन्होंने बताया ये रिवर का सैंड है ना, वो इधर उधर जाता है।
जी जी
अभी जीपीएस लगाया तो थोड़ा वायलेट हो गया तो बैन हो गया, जीपीएस वायलेट हो गया बोल के, इसका वजह से ये प्रॉब्लम हो रहा है।
जी जी,
अब जीपीएस निकालो, पूरा प्रॉब्लम हो जाएगा।
मैं आपसे
अभी सी जी जी
मैं
एनजीटी ने नहीं बोला है कि जीपीएस लगाओ बोल के, आपने लगाया,
नहीं, it it no no it is
मैं आप
आप बोला तो I am I am blaming government,
it is it is it is the committee it is the committee
एक minute,
DC या कोई,
it is committee headed by the deputy commissioner.
Pramod ji, Pramod ji, Pramod ji, Nand,
but controlled by the district minister.
No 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 no.
एक मिनट, एक Minute,
See
technologically
एक मिनट ना,
I think district, see DC is
the the
Raghupati ji,
controlled by the district minister.
N N G when
I
Pramod ji,
the when the NGT has struck down all the permits, it all the permits have been cancelled, and the DC was told to do it according to the rules and regulations.
Sir
Pramod ji,
So there is there, there should be a demarcation for sand, there could be movement of the sand, but KREC is asked to
your your
Pramod ji, Pramod ji,
KREC is asked to do it.
your seven
न,
sir sir
seven seven committee member
Nandini ji ने एक इंपॉर्टेंट,
sir इसमें सर सर
put some,
एक मिनट, एक मिनट, जी जी
इसमें एक प्रॉब्लम हो गया है, क्या आपको मालूम क्या इसमें प्रॉब्लम मतलब थ्री मंथ थ्री मंथ
हाँ
जी
कोर्ट के लिए एफिडेविट सेल दिए नहीं सर।
जी, ये ये बात आ गई है कि ये एक बड़ा मुद्दा है और इंफ्रास्ट्रक्चर में, डेवलपमेंट में इसकी वजह
गवर्नमेंट क्या है थ्री मंथ उस
सर, मेरा क्या है,
से परेशानी हो रही है।
थ्री मंथ लॉयर ही नहीं तो।
एक मिनट, एक दूसरे मुद्दे पे हम लोग बात करना चाहते हैं। नंदिनी जी ने जो सवाल उठाया कि यहाँ पे काफ़ी बारिश होती है, बारिश का पानी आता है और उस उस पानी को लेकिन उसका प्रबंधन जिस तरह से होना चाहिए, मैनेजमेंट जिस तरह से होना चाहिए, वो नहीं होता।
In the last budget,
दूसरा एक और मुद्दा है नेत्रावती नदी के पानी को डाइवर्ट करने की जो बात हो रही है उसको लेके भी किसान काफ़ी नाराज़ हैं। दोनों मुद्दे पर अगर आप रिएक्ट कर सकें।
See, in the last budget, our Chief Minister has uh, uh, announced Paschimi Vahini, Paschima Vahini, uh, which is a series of vented dams. So 100 crores has been given, and he has given another additional 100 crores. And from the minor irrigation department also, we have constructed series of vented dams for the sake of the farmers. So this scheme is going on, and uh, we are also going for multi-village schemes, which is in the final stage, it pending in the uh, finance ministry, where dams will be constructed and water will be drawn from the river and given to the people.
ji
So all these we are working out, and many of the vented dams have been completed and many are in the pipeline.
जी, और net ji
And about Netravati, it is uh, only about 1% of the water being used. It is not being diverted.
Ji
The water that is found near Sakleshpur during the rainy season, 4 months of rainy season, when there is surplus water, which is, uh, which would otherwise go to the sea, that water is pumped to Chikballapur and Kolar district.
ji hmm जी, आप मानते हैं रघुपति जी के जो नेत्रावती को डाइवर्ट करने का सवाल है, उसके पानी को डाइवर्ट करने का सवाल है, वो इतना ही छोटा मसला है या?
हंड्रेड परसेंट छोटा नहीं है इसका। आ, तो आ, सबको कंफ्यूजन है, किसी को क्या मालूम नहीं है।
जी हम्म
आ, बहुत टेक्निकल्स बोलता है, नहीं मेरा हमको भी मालूम नहीं है एक्चुअली।
आपको भी नहीं मालूम है?
वो क्या बोल रहे हैं सभी, आप दक्षिण इधर का मुद्दा नहीं है, वो Dakshina Kannada का मुद्दा है।
जी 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 जी,
तो Dakshina Kannada का पूरा फार्मर्स, पूरा प्रोटेस्टर सब बोल रहे हैं,
लेकिन Coastal Karnataka में एक बड़ा मसला है ये।
लेकिन एज पर my knowledge वो फेलियर प्रोजेक्ट है।
जी हम्म
सिर्फ आ, बिल बना के कमीशन लेने के लिए वो प्रोजेक्ट किया है। पानी नहीं जाता है, वो श्योर है। पानी तो वन परसेंट ऑफ पानी वो उधर नहीं जाता है, पाइप होता है, पाइप जाता है
आपको प्रोजेक्ट के बारे में जानकारी नहीं है, कमीशन के
You, you, you don't,
कोलार, कोलार तक पाइप जाता है, पानी जाता नहीं है, वो श्योर है,
बारे में। जी
पानी जाने के लिए पानी नहीं
you, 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 no, no, you don't jump into conclusion.
पाइप जाता है। नहीं नहीं इनका बारे में नहीं, मैं गवर्नमेंट का बोल रहा हूँ इधर। No
You should not oppose your developmental works.
नहीं मैं I am not, I told
When you were the MLA, we never opposed any of your development works. You should, you should, you should, you, no, no, you should
today also I am not I am telling about that.
जी, बहुत संक्षेप में, प्रोग्राम का टाइम खत्म हो रहा है।
not jump into conclusion. And Sadananda Gowda is, has
सर, मैं
ji
started that project, for your kind information.
सर मैं बोल रहा हूं अभी इधर
जी
Sadananda Gowda has started that project, and if
पानी इधर से,
No no no, he
जी,
Sadananda Gowda,
has he has
माफ कीजिएगा, मैं आप लोगों के पास
Sadananda,
given
आऊंगा, लेकिन एक
मैं
he has
Sadananda,
बार,
एक बात करो, मैं बात
given the budget for the
एक मिनट, एक मिनट,
if
करना पानी के बारे में मैं बात,
लोगों से बात करते हैं।
study
जी,
no, no, no,
study he has given for study
आप खड़े हो, up, अपनी बात, जी,
no, no.
sanction by your government.
अपना नाम बता दीजिएगा Raghupati ji please.
Uh, my name is Joel. As a citizen and as a voter, I want to ask, we have spoken on a lot of issues regarding development, and uh, Mr.
ji
Pramod Madhwaraj ji and Raghupati ji have answered a lot of things. I just want to know one thing. What has Mr. Uh, Miss uh, uh, Shobha Karandlaje ji has done to MP constituency as being an MP to Udupi?
जी, और आप में से और कोई सवाल करना?
Udupi है, can I?
Ji please briefly.
Uh, I'm Kavita from School of Communication.
हाँ
My question is regarding past two years. Until two years, I've been staying here from 14 years and I've seen not a single summer was problem for us in terms of water. But past two years, we are facing water problem in summer.
ji, Hmm.
So is there any solution that can be given to us in the current scenario of election?
See, uh, we, we, we
मैं आ, एक मिनट, और और कोई आप में से कोई बात करना चाहता है? जी इधर दे दीजिए सामने फ्रंट पे। जी अपना नाम बता दीजिएगा।
Yes, I am Jyoti Hebbar, Udupi constituency.
हाँ Ji,
Uh, I want to talk that, as he told, here there are so many uh, capacities we have.
hmm hmm Hmm
We have to think about that. We are telling when elections comes, we have some agendas. And after that, we will forget that, all the parties I am telling.
Hmm
But the thing is, we have to focus on such a development that everybody, even every woman, should be safe.
hmm hmm Hmm
And every woman and man, they have to get very good job, like uh, right person should get right job.
hmm
We have to think all the parties, I am not uh, telling to anybody, as a uh, social worker or as a uh, minister or as a prime minister, whatever it is, whatever they says, if they don't have commitment to fulfill it, then why should they give the uh, uh,
ji
Promises.
promises to the people?
जी। और कोई और कोई बात करना चाहता है?
See, we are, we are, we are seeing all the manifesto that they are telling, uh, it is not realistic.
ji Ji
We don't want, we want to live in realistic. And as madam said, water is, we are getting lot of uh, sources.
ji
Um, now uh, minister is going to uh, tell uh, what next if uh, our government or any government will come, the what are the uh, plans they have for uh, dams or anything.
hmm ji
We have to restore the water because in future we will face very big problem for that.
जी जी ji जी जी उधर माइक दे दीजिए वो बात।
और और मैं और एक बात बताना चाहती।
जी मैं आऊँगा आपको, पहले एक बार क्वेश्चंस ले लेते हैं जी पहले।
मेरा नाम गुरुराज शेट्टी है।
जी
वो राज का बात करा तो इधर क्या हो रहा है, वो कुछ आप देखिए, कुछ भी पार्टी वो रियल रियलिटी का बेस में जो बात नहीं कर रहे हैं, वो जो Congress बोला तो BJP को पहले हमारा फ्रेंड ने बोला है, वो दोनों पार्टी वो जो क्या कर रहे हैं, दोनों पार्टी के बारे में
जी। किन मुद्दों पे बात होनी चाहिए अगर आप बताना चाहें? नहीं नहीं, लेकिन आप आप कौन से इश्यूज पे चाहते हैं कि वो बात करें?
मैं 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 I I I want to ask basic need in uh, Udupi. If you, uh, I work in different places, even in uh, Gulbarga and Bidar and different places.
हाँ
If you go there, bus stand is very good. It's a very one simple example.
hmm
If you go our Udupi bus stand, comparatively to uh, North Karnataka bus stand, it's not that much uh, super bus stand or uh, good facilities is not there.
Hmm
Another one thing, द्वेष राजकारण को देखा तो मैं बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट में देखा हूँ, उधर से देखो तो इधर बहुत ज़्यादा है।
हम्म।
मैं, मैं एक, एक रिक्वेस्ट करता हूँ हमारा पार्टी लोगों से, द्वेष रा-, राजकारण को छोड़िए, डेवलपमेंट राजकारण के ओर से देखना चाहिए। आपका डायमेंशन, डायमेंशनली आप divert your mind for only development issues. Media में वो हाईलाइट नहीं हो रहा है।
Pramod ji, आ, दो तीन बहुत महत्व जी आप जी।
I'm Jayashree Krishnaraj.
बोलने के लिए क्या है?
We have heard a lot of, uh, youngsters speaking, and, uh, the main, uh, concern here is, uh, job oppor- opportunities.
hmm
Even I feel that.
hmm Hmm
And, uh, uh, as, uh, Pramod has already given an answer, so he'll be, they all will be trying their best to give job op- opportunities to the youngsters.
hmm
And, uh, ma- mainly, uh, coastal Karnataka is, uh, people are peace-loving people.
Hmm
So nobody wants any clashes or any, uh, wrong things to be done here.
Hmm
And everybody knows what they are doing, because the girls are educated, boys are educated, and everybody knows what they want.
hmm
Huh?
जी जी मैं आता प्रमोद जी, एक बहुत महत्वपूर्ण बात है कि Karnataka में 70 मैं <coughs> जी मैं कोशिश करूंगा कि सारे सवालों के जवाब आप दे पाएँ, लेकिन Karnataka में 75% से ज़्यादा लिटरेसी है, कई मामलों में Karnataka बहुत आगे बढ़ा हुआ स्टेट है, लेकिन जब डेवलपमेंट होता है तो एस्पिरेशंस भी बढ़ती हैं, आकांक्षाएं भी बढ़ती हैं और सरकारों के लिए चैलेंज भी बढ़ता है।
I have to answer some questions.
आज चैलेंज है एम्प्लॉयमेंट जनरेशन, आज चैलेंज है कैपेसिटी बिल्डिंग, यहाँ के जो लोकल रिसोर्सेज हैं, लोकल लेवल पे लोगों को रोज़गार मिल सके, टूरिज्म हो, खेती हो, दूसरे जो और काम हो सकते हैं, तो उन एस्पिरेशंस को पूरा करने के लिए क्या योजना है आपके पास जो आप इस चुनाव में यहाँ पर जो नौजवान हैं या जो और दूसरे लोगों ने सवाल पूछे उनको क्या कह सकेंगे?
See, tourism has got a very good potential.
Ji
We have got a very long coastline, 300 kilometers coastline from Karwar to Ullal.
Ji
So beach tourism could be developed.
Hmm
But the problem is, uh, tourism has been given, uh, certain relaxations in Goa and Kerala in the CRZ Act.
ji
But from Karnataka, the proposal never went in 2011. When the BJP government was in power, they never sent, uh, tourism relaxation,
hmm
Till it has not
uh, uh, recommendations to Government of India. So it was never added. After our government came, we sent a proposal to the Government of India 4 years back to give some relaxation in CRZ for fishermen houses and for tourism.
ji
That, uh, since 4 years, nothing has come out. Now recently, thankfully, a draft CRZ notification has been issued and they have called for public, uh, you know, uh,
ji
by the central government.
opinion for 60 days.
ji
Now my thing is, if we get relaxation in tourism, tourism could be one of the potential areas where employment could be generated.
और उसमें संभावनाएं पैदा हो रही हैं।
Uh, वो, वो, वो करना बहुत ज़रूरत है, प्रवासोद्यम को उत्तेजन देना बहुत ज़रूरत है और उधर बहुत पोटेंशियल भी है, हमें करना पड़ेगा।
जी
Now madam had asked about that water problem. We have sa-, sanctioned 270 crores to bring water from Varahi to Udupi, And the tender is also over. So soon after the election, we will be getting water from Varai, because the Varai is a perennial river. Swarna River gets, uh, you know, dry by February, and the dam capacity is not enough. So we are trying to get water from Varai. The tender process is over, so it will be done. And 4 years or 5 years back, when there was severe water problem in Udupi, it was I who gave tanker waters from my own pocket. That I, I think you were not there, uh, you, were, you came only 2 years back. And, uh, one more.
Both were given, both were,
Uh,
He was talking वहां से उन्होंने सवाल पूछा था कि जो शहर में जो जो शहर में
I and I and you both were given. It was election time, so you both were given.
ah, ah,
इंफ्रास्ट्रक्चर की जो जरूरत है,
Sir, it's a it's a it
Permanent solution, permanent
शहर में जो
was a election year.
solution
इंफ्रास्ट्रक्चर की जरूरत है।
I also
चाहिए, वो
permanent,
gave
टैंकर
एक मिनट उनकी
him.
का पानी नहीं चाहिए।
per, per,
बात पूरी होने मैं आऊंगा आपके पास, मैं आपके
नहीं, both we have given.
Sir sir
पास आ रहा हूं,
per, per, permanent,
sir sir permanent solution चाहिए,
मैं आपके पास आ रहा हूं, उनको बात पूरी करने दीजिए, उनको अंधेरा हो रहा है, प्लीज।
Election year.
टैंकर का नहीं चाहिए,
per, per,
जी
परमानेंट सोल्यूशन चाहिए।
permanent solution is to get water from Varai, because it's a perennial river, and the, uh, then the tenders are all done.
ji Ji
So immediately the work will start after the election.
ji. Raghupati ji, एक बात जो मैडम ने यहाँ पे कही कि दो बातें मैं मैं आप करिएगा, लेकिन दो बातें दो बातें यहाँ पर जो आई, हमारे लोगों ने यहाँ पे जो आए हैं उन्होंने जो कही, एक तो ये कि जो रियलिस्टिक इश्यूज़ हैं, जो लोगों के Real Issues हैं, उसके ऊपर बात होनी चाहिए।
नहीं नहीं, मेरे को इनका इनका वाटर के बारे में एक थोड़ा बात करना है।
एम्प्लॉयमेंट जनरेशन की बात है, वाटर की बात है, और आप ये कहें कि साहब हमने सड़क चौड़ी की थी दस साल पहले या पाँच साल पहले, आगे फ्यूचर के चैलेंजेस जो हैं वो अलग तरह के हैं, उस पर आपको योजनाएं सामने रखनी चाहिए। क्या कहना चाहेंगे आप?
Sure, hundred percent what she has told is right. I I agree with that. So हमारा इस इलेक्शन का मुद्दा वही रहेगा, नेक्स्ट डेवलपमेंट क्या रहेगा, next Udupi
हम्म
Hate, hate politics नहीं है.
जी
hate politics hundred percent नहीं है, एंड एंड इंडिविजुअल पॉलिटिक्स भी नहीं है, हम डेवलपमेंट के ऊपर जाएंगे।
जी नहीं नहीं आप नहीं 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 आप अगर अगर आप चार बातें हैं, अगर आप चार
हेट पॉलिटिक्स करने वाले इधर ही है.
नहीं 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 इन और और दूसरा
बात रघुपति जी, अगर आप चार बात, आप इनकी इनकी बात छोड़ दीजिए, लोग फैसला करेंगे।
नहीं नहीं इनका
आप लोगों को ये बताइए कि कौन सी ऐसी चार बातें हैं जो आप वायदा करना चाहते हैं यहाँ इन लोगों से कि मैं हम हमारी पार्टी जीतेगी तो ये हम करेंगे।
नहीं नहीं अभी नहीं, एक बात तो आ, पानी का बोला है, ये अभी इन लोगों ने कोई टेंडर किया है, वो नहीं नहीं इसके बारे में बोलना है ना, वो वो मैं बोल रहा हूं ना, अभी इन वाराही से पानी लाने का एक टेंडर लिया है, वो हो नहीं सकता है क्योंकि इनका टेंडर में कैसा है, वाराही से पानी आएगा पाइप से, वो पाइप पूरा किधर लगाएगा, आ, रोड रोड का नीचे डाल के उसके ऊपर रीटार करेगा।
जी रघुपति जी, आप क्या करेंगे अगर आप बता सकें? जी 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 जी
आपको वाराही से बजेल आना है तो स्ट्रेट रोड नहीं है, इधर उधर जाना, वो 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 टेक्निक मैं बोलता हूँ, टेक्निक वो नहीं होता है।
वो टे, टेक्निकल्स है. टे, आप इंजीनियर नहीं है, आप इंजीनियर नहीं है.
इसके लिए इसके लिए मैं इसको सजेशन देता हूं, हम आए तो क्या करेगा, हम आए तो एक टेन फीट का कॉरिडोर लैंड एक्विशन करेगा, क्योंकि हमको लैंड एक्विशन का बहुत एक्सपीरियंस है, इनको नहीं है।
जी जी
ए, अभी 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 नया न,
तो टेन फीट का नहीं नहीं टेन फीट का कॉरिडोर बनाएगा, टेन, टेन फीट का कॉरिडोर बना के उसका उसका रीटेंडर बना के टेन फीट का कॉरिडोर बना के उसमें पाइप डाल के आएगा।
जी जी
ये रोड के ऊपर पैसा, ये पाइप डाल रहा है ना, ये इलेक्शन के लिए एक टेंडर लगा है, ये झाड़ू नहीं कर सकता है।
जी
नहीं नहीं, see the technical team, ADB has appointed a technical team.
जी
That technical team has gone through the records, they have gone, they have done the survey, and they,
नहीं, सर्वे आप मान सकता
जी
they, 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 they,
है?
जी
see you,
सी रोड के रोड
रघुपति जी,
you, you,
के नीचे पाइप डाल के ला सकता है क्या आप?
रघुपति जी, रघुपति जी,
आप एमएलए, आप सोचना कहता
you, you, नहीं नहीं,
रघुपति जी, लास्ट, रघुपति
वो नहीं होता, आप बोलने का as MLA
आ, आ, इधर,
जी,
you should not do that.
इधर अंडरग्राउंड ड्रेनेज जो है रास्ते के नीचे ही है।
रघुपति जी, प्रमोद जी,
Underground drainage separate
आप, आप,
इसका मतलब
है
आप, आप,
है आप रोड
उधर।
प्रमोद
रोड को
आप, आप, आप,
जी, प्रमोद जी माफ
फिर से डिग
हाँ, वो बजे से बजे से वाराई
कीजिएगा मुझे, आप सब लोगों को जी,
नहीं नहीं, आप
से बजे आएगा, किधर
मैं
टेक्निक, टेक्निक, उनको, उनको
रोड है इधर इधर सब जाके आएंगे, ये it's
मैं
मालूम है, इधर इधर है तो उनको भी मालूम है, सिर्फ आपको नहीं
impossible. वाराही
रघुपति जी,
मालूम है।
से बजे
रघुपति जी,
नहीं नहीं, आपको
डायरेक्ट लाइन नहीं है, डायरेक्ट
प्रमोद जी,
वो टेक्निक, टेक्निकल टीम
रोड नहीं है
रघुपति जी,
है, आप इंजीनियर नहीं है।
सर। मैं मैं इसका डीपीआर स्टडी किया है, वो नहीं हो जाएगा
मैं आपसे रघुपति रघुपति जी,
You, you, you are not the engineer.
sir. I have studied the DPR, that will not happen.
रघुपति जी, रघुपति जी,
आप बोलते हैं वो, वो, तिरोले का पानी भी चिकबल्लापुर, आप नेगेटिव है।
नहीं,
See in development you should be positive.
रघु
उतना नेगेटिविटी, इतना, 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 इतना,
I am I am so positive, I am telling I we will bring the water.
रघुपति
दस दस दस
we, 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 we,
Pramod Madhavraj
फीट का
we will challenge,
जी, रघुपति जी, मुझे
सर, टेन फीट का कॉरिडोर
we will, we will, we
माफ कीजिए, मुझे आप दोनों को रोकना
कॉरिडोर लैंड एक्विजिशन करो।
will, we will challenge that Varahi water will come to Udupi.
पड़ेगा क्योंकि कार्यक्रम का समय खत्म हो रहा है। Pramod Pramod Madhavraj जी, रघुपति जी, आपको मुझे रोकना पड़ेगा। आप हमारे कार्यक्रम में आए, चुनाव प्रचार का आपका समय है, लेकिन आपने हमारे लिए लंबा समय निकाला। Ravi shetty जी आपका भी, Raghupati Bhat जी आपका भी, और नंदिनी जी आप भी अपना समय निकालकर हमारे साथ आई, और आप सब लोग भी अपना काम छोड़कर Rajya Sabha TV के इस कार्यक्रम में हिस्सा लेना आए, आप सबका भी बहुत बहुत शुक्रिया। तो बारह मई को लोग जब मतदान करने के लिए जाएंगे तो निश्चित तौर पर उनकी अपनी प्राथमिकताएं होंगे, उनके अपने मुद्दे होंगे, और इस उम्मीद के साथ कि राजनीतिक दल इस चुनाव में लोगों के मुद्दों को सामने रखेंगे और जो चुनाव प्रचार होगा वो रचनात्मक होगा, उसमें लोगों के मुद्दे प्राथमिकता में होंगे। जैसे Udupi में अगर हम बात करें, यहाँ पर टूरिज्म के डेवलपमेंट की बात है, यहाँ पर किसानों को एमएसपी मिल पाए, यहाँ पर सुपारी पर जो पाबंदी की बात है उस चिंता से किसान बाहर आ पाए, उसको अपनी काली मिर्च का दाम मिल पाए, और सबसे बड़ी बात के नौजवानों को रोजगार मिल पाए। इन सब चिंताओं पर राजनीतिक दल आने वाले वक्त में चुनाव प्रचार को फोकस करेंगे और आने वाले वक्त में एक नया रास्ता Karnataka को दिखाएंगे। आपको हमारा ये कार्यक्रम कैसा लगा, आप अपनी प्रतिक्रियाएं हमें भेज सकते हैं। आइए हमारे फेसबुक पेज पर या फिर अपनी प्रतिक्रिया दीजिए ट्विटर पर। आप हमारा ये कार्यक्रम अगर दोबारा देखना चाहते हैं तो ये कार्यक्रम यूट्यूब पर उपलब्ध होगा। इसी उम्मीद के साथ आपसे विदा लेते हैं। नमस्कार।